नमशकार, मैं मंजू मंगल प्रभात लोड़ा, दादी नानी के खजाने में से कुछ टिप्स आपके लिए चुन कर लाई हूँ, हमारी दादी और नानी इतनी अनुभवी हुआ करती थी, हर मसले का हल उनके पास हुआ करता था, अक्सर दादी कहा करती थी, अगर घर में नेगेटिव एनरजी, नकारात्मक उरजा मैसूस करते हो, तो घर में जब पोचा लगता है, उसमें थोड़ा सा नमक डाल दिया करो, और नमक का पोचा लगाया करो, उससे जितनी भी नकारात्मक उरजा होती है, वो खत्म हो जाती है इसके साथ यह वो कहा करती थी कि थोड़ी सी फिटकरी पानी में एक कटोरी में रख दो और उसको जहां भी बात्रूम है हमारे उस बात्रूम में रख दो और छह-साथ दिन के बाद में हम देखेंगे दीरे-दीरे वो पानी कम होने लगता है फिर जो बचा हुआ पानी रहता है, साथ दिनों के बाद उसे flush tank में बहा दिया करो, इससे भी नकारात में उर्जा खत्म हो जाया करती है अगर किसी को लग जाए, तो सबसे पहले और कोई दवाई हो या न हो, थोड़ा सा चूना गरम करके उसमें हल्दी डालकर थोड़ा गरम करकर उसका लेप लगा लीजिए, तो तुरंत रहत महसूस होगी